हेलो एवरीवन, तो आज एक नया टॉपिक हम देखेंगे Electricity Tariff, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, ठीक है, किसी भी SSC JE जैसे एग्जाम्स के लिए या फिर अलग जो एग्जाम्स होते हैं आपके, जैसे कि आपका DMRC का होता है और डिफरेंट LMRC जैसे पेपर्स, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो Electricity Tariff, ठीक है, हम देखेंगे टॉपिक के बारे में। तो Electricity Tariff kya hota hein, ठीक है, और कुछ एमसीक्यूज देखेंगे आपके टॉपिक खत्म होने के बाद जो कि पूछे गए हैं आपके पेपर में, ठीक है। तो Tariff is the method of charging a consumer for consuming electric power. तो कितनी इलेक्ट्रिक पावर को आप कंज्यूम कर रहे हैं, आप अपने डोमेस्टिक यूजर हों चाहे इंडस्ट्रियल यूजर हों, ठीक है, तो उस हिसाब से जो आपकी कंपनी होती है, ठीक है, कोई सी भी कंपनी हो सकती है आपकी, गवर्नमेंट या प्राइवेट कंपनी, तो उस कितनी इलेक्ट्रिक पावर को आपने कंज्यूम किया उस हिसाब से क्या करता है, कंज्यूमर को चार्ज करता है। और कह सकते हैं यह एक अमाउंट है या फिर एक फेयर है जो कि आपसे यानी कि कंज्यूमर से लिया जाता है। कंज्यूमर्स आप जानते हैं, कंज्यूमर्स को बोलते हैं उपभोक्ता। तो जो कंज्यूमर्स अमाउंट जो यूज कर रहा है एनर्जी का, जितनी यूनिट्स को कंज्यूम कर रहा है, आपके घर में यूनिट्स के हिसाब से आपका बिल बनता होगा, उसी बिल में पैसे लिखे होते होंगे, तो उसी पैसे को क्या बोलते हैं, फेयर और या फिर अमाउंट, ठीक है, जो कि कंज्यूमर से लिया जाता है according to the units consumed, according to the energy consumed, ठीक है। तो Tariff किस हिसाब से बनता है आपका, तो Tariff एक टाइप है total of cost of generation, transmission और डिस्ट्रीब्यूशन, इन तीनों को कवर किया जाता है, क्योंकि आपको पता है बिजली बनाने में मेहनत लगती है, ट्रांसमिशन करने में मेहनत लगती है और डिस्ट्रीब्यूशन करने में भी मेहनत लगती है। तो उस हिसाब से टोटल जो जनरेशन से लेकर डिस्ट्रीब्यूशन तक जितना भी सफर है आपकी इलेक्ट्रिसिटी का, उस हिसाब से ये लोग आपके Tariff डिफाइंड करते हैं, ठीक है। Tariff आपको समझ में आ गया होगा। Tariff का मतलब एक रेट है जो कि आपसे लिया जाता है, यानी कि आपसे वसूला जाता है, जितनी भी एनर्जी आप अपने घर में यूटिलाइज कर रहे हैं या फिर जितनी भी यूनिट्स आप कंज्यूम कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी की, ठीक है। तो Electricity Tariff जो होता है वो किन फैक्टरों पर डिपेंड करता है, तो फैक्टर्स हैं आपके लोड, कितना लोड आपके यहाँ लगा हुआ है। आप जानते हैं आपके घर में सिंगल फेज और थ्री फेज होता है, ठीक है। तो सिंगल फेज में भी one kilo watt, three kilo watt, five kilo watt, ठीक है, और थ्री फेज में five kilo watt, ten kilo watt, उस हिसाब के आपके लोड लगे हुए थे, ठीक है। तो Tariff होता है लोड पे डिपेंड करता है, ठीक है, किस प्रकार का आपके यहाँ लोड है, कितना लोड वो कंज्यूम कर रहा है, कितनी एनर्जी को।
Time at which load is required, कौन से टाइम पे कौन सा लोड की रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से भी Tariff डिपेंड करता है। मान लीजिए एसी आप रात में चला रहे हैं, दिन में चला रहे हैं, गर्मी में चला रहे हैं और सर्दियों में नहीं चला रहे हैं, सर्दियों में नहीं चला रहे हैं तो Tariff कम बनेगा और गर्मियों में चला रहे हैं तो Tariff ज़्यादा बनेगा, उस हिसाब से भी आपका Tariff डिपेंड करता है। Power factor of the load, power factor of the load बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Tariff पावर फैक्टर पर डिपेंड करता है। जैसे कि लो पावर फैक्टर है तो आपका, आपको जो अमाउंट है वो ज़्यादा देना पड़ेगा और हाई पावर फैक्टर है तो आपको कुछ कंसेशन भी मिल जाता है, ठीक है। अमाउंट ऑफ एनर्जी यूज्ड, कितनी अमाउंट एनर्जी आपने यूज की है उस पर भी आपका Tariff डिपेंड करता है, ठीक है। तो कुछ टाइप्स हैं Tariff के, हम देखते हैं कौन कौन से टाइप्स हैं। तो पहला है आपका सिंपल Tariff. आप देखिए पॉइंट्स याद रखते चलना क्योंकि आपके लिए पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी हिसाब से आपके क्वेश्चंस बनेंगे। तो पहला पॉइंट है कि इस टाइप के Tariff में a fixed rate is applied for each unit of energy consume. जितनी जितनी भी आप एनर्जी कंज्यूम करेंगे एक फिक्स्ड रेट अप्लाइड है हर एक यूनिट की। मान लीजिए दस एक यूनिट है उसका इन्होंने दस रुपए सेट कर दिया, तो यही आपकी क्या हो गई सिंपल Tariff, यानी कि जितनी एनर्जी आपने कंज्यूम की, मान लीजिए एक यूनिट आपने कंज्यूम की एनर्जी तो आपके दस रुपए कंपनी वाले आपसे ले लेंगे। तो एक फिक्स्ड रेट किसमें अप्लाइड करते हैं, पहला पॉइंट हो गया, पहला आपका mcq हो गया सिंपल Tariff. दूसरा mcq आपसे क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है कि यूनिफॉर्म Tariff किसको कहते हैं, तो यूनिफॉर्म Tariff आपका होता है सिंपल Tariff, ठीक है। तीसरा पॉइंट है आपका कि इस टाइप के Tariff में price charge per unit is constant, हमने देख लिया है एक यूनिट के दस रुपए फिक्स हैं तो फिक्स हैं, ये वेरी नहीं करेंगे चाहे आपने नंबर ऑफ यूनिट्स ज्यादा कंज्यूम की हो या फिर कम यूनिट्स कंज्यूम्ड की हो, ठीक है। तो वो फिक्स्ड रहेगा, दस रुपए ही फिक्स्ड रहेगा एक यूनिट के, चाहे आपने सौ कर दी हो चाहे वो आपने एक ही की हो, ठीक है। अब the consumption of electrical energy at the consumers terminal is recorded by means of energy meter. आपके घर के अंदर या घर के बाहर एनर्जी मीटर लगा हुआ होता है, वो आपके यूनिट्स को शो करेगा, उस हिसाब से बिजली वाला आएगा, आपके यूनिट्स को देखेगा, उस हिसाब से आपका बिल बन जाएगा। तो एडवांटेज क्या है, सबसे सिंपल Tariff है और आसानी से सारे कंज्यूमर्स को समझ में आ जाता है। एप्लीकेशन क्या है, generally used for the tube wells, use for the irrigation purposes, ठीक है। अब बात करें तो इस डायग्राम बेस्ड पे भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि यूनिट्स कंज्यूम्ड और चार्ज के बीच में डायग्राम है, तो जितनी यूनिट्स आप कंज्यूम करेंगे उस हिसाब से आपका चार्ज बनेगा।
एडवांटेजेस आपने देख लिए कि सिंपल मेथड है, आसानी से समझ में आ जाता है और हर एक कंज्यूमर को अपने यूटिलाइजेशन के अकॉर्डिंग पे करना पड़ता है। लेकिन कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। डिसएडवांटेज यह है कि डिफरेंट टाइप से कंज्यूमर्स होते हैं, किसी का लोड ज़्यादा है, किसी का लोड कम है, कोई इंडस्ट्रियल है, कोई डोमेस्टिक है, ठीक है। तो अलग-अलग प्रकार के कंज्यूमर्स पे कोई भेदभाव नहीं है इधर, ठीक है, मतलब किसी को भी इंसेंटिव्स नहीं मिलता है, ठीक है। इंसेंटिव्स का मतलब यह है कोई अट्रैक्टिव फीचर्स किसी को नहीं दिए जाते हैं, चाहे वो एनर्जी ज़्यादा कंज्यूम करें, ठीक है। कॉस्ट पर यूनिट एक हाई है, मान लीजिए दस रुपये मैंने बताया था तो बारह रुपये है कहीं जगह जगह, तो कहीं चौदह रुपये है, ठीक है, बाद में ये फ्यूचर में और बढ़ जाएंगे। तो कुछ इंसेंटिव्स नहीं है, कोई अट्रैक्टिव फीचर नहीं है अगर कंज्यूमर्स इलेक्ट्रिसिटी को ज़्यादा यूज करता है। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखने पड़ेंगे सिंपल रेट Tariff या फिर मैं कहूँ यूनिफॉर्म रेट Tariff के अंदर। अगले टॉपिक पे चलते हैं तो फ्लैट रेट Tariff, ठीक है। फ्लैट रेट Tariff को हम समझाते हैं कि इस टाइप के Tariff के अंदर different types of consumer are charged at different rates of cost per unit kilowatt hour of energy used. Different consumers are grouped under different categories. तो सिंपल रेट Tariff में क्या था, एक ही चार्ज था, फिक्स चार्ज था, चाहे वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंज्यूमर हों। लेकिन फ्लैट रेट Tariff के अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंज्यूमर्स के लिए अलग-अलग Tariff डिफाइंड है, जैसे कि कैटेगरी वन के लिए अलग, टू के लिए अलग, थ्री के लिए अलग। तो ये डायग्राम आपको याद रखना पड़ेगा। ये डायग्राम भी आपसे क्वेश्चन में पूछते हैं कि एक डायग्राम किस Tariff को शो करता है। मान लीजिए कि flat rate per kilowatt hour lightning load के लिए सिक्सटी पैसे है और पावर लोड के लिए फिफ्टी फाइव पैसे है। लाइटनिंग लोड जैसे कि नॉर्मल जो लोड होता है आपके घरों के अंदर, उसके लिए साठ पैसे लिए जाएंगे, और मान लीजिए पावर लोड है, इंडस्ट्री लोड है, तो उसके लिए फिफ्टी फाइव पैसे बनेंगे। तो ये डिफरेंट कंज्यूमर्स हो गए, यानी कि एक तो आप हो गए और एक आपके कंपनी वाले हो गए, इंडस्ट्री वाले, जो कि अलग-अलग लोड को यूज करते हैं। इस Tariff का क्या एडवांटेज है, ठीक है, तो इस Tariff का क्या एडवांटेज है, ये सबके लिए फेयरर है, ठीक है। फेयरर का मतलब यह है कि कोई भेदभाव नहीं है, वहां पे डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, इधर नहीं है, ठीक है। और एक क्वाइट सिंपल है कैलकुलेशन में करने में। एप्लीकेशन क्या है, generally applied to domestic consumers, ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है, since the flat rate tariff varies according to the way the supply is used, separate meters are required for lightning load और पावर लोड, ठीक है। अलग-अलग मीटर्स रिक्वायर होते हैं लाइटनिंग लोड के लिए और आपके पावर लोड के लिए, जिससे आपका जो ए फ्लैट रेट Tariff का एप्लीकेशन है एक एक्सपेंसिव और एक कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका ब्लॉक रेट Tariff. बहुत ही अच्छा Tariff है, इंपॉर्टेंट Tariff है और आपके जो डोमेस्टिक यूजर्स जो आज यूज करते हैं वो यही Tariff है, ब्लॉक रेट Tariff. इस Tariff के अंदर आपका पहला ब्लॉक जो डिफाइन कर रहा है एनर्जी कंज्यूम को डिफाइन कर रहा है, जिसमें आपकी जो यूनिट्स हैं वो फिक्स्ड हैं, ठीक है। पॉइंट्स को ध्यान रखते चलना, डायग्राम के थ्रू मैं समझाता हूं, ठीक है। ये आपका पहला ब्लॉक है, ये आपका दूसरा ब्लॉक है, ये आपका तीसरा ब्लॉक है। मान लीजिए इसमें आपने 100 यूनिट्स को कंज्यूम किया, ठीक है, तो उसमें आपकी एक जो रेट है वो फिक्स कर दी जाएगी। 100 यूनिट पे मान लीजिए कुछ रेट को फिक्स कर दिया, ठीक है, और अगर आप 100 यूनिट से ऊपर यूज करते हैं तो आपकी जो रेट है वो रिड्यूस कर दी जाएगी, और उसके ऊपर भी करते हैं तो आपकी रेट बहुत ही रिड्यूस कर दी जाएगी। तो सक्सेसिव ब्लॉक्स हैं आपके 1 2 3 ब्लॉक्स जो हैं, ठीक है, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी यूज करते हैं तो आपके रेट्स को रिड्यूस कर दिया जाएगा। The rate per unit in each block is fixed. तो ये भी आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। पॉइंट्स, पहला ए पॉइंट हो गया, दूसरा ए पॉइंट हो गया, तीसरा ए पॉइंट हो गया। मान लीजिए मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि पहले 30 यूनिट्स के लिए 60 पैसे मैंने लिए, अगली 25 यूनिट के लिए 55 पैसे लिए, और बाकी के जो यूनिट्स हमने यूज करे हैं, एडिशनल जो यूनिट्स हैं, उसमें मैंने 30 पैसे लिए। तो इसी हिसाब से आपका ब्लॉक रेट Tariff काम करता है। अलग-अलग ब्लॉक्स के लिए अलग-अलग यूनिट्स आपकी अलग-अलग जो चार्जेस हैं वो आपके डिफाइंड हैं। एप्लीकेशन क्या है? रेजिडेंशियल और स्मॉल कमर्शियल कंज्यूमर्स। ये नोटेड कर लेना, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। एडवांटेज क्या है? एक मीटर यूज होता है। वहां क्या हो रहा था फ्लैट रेट Tariff में दो मीटर यूज कर रहे थे, एक पावर लोड के लिए और एक नॉर्मल लोड के लिए, ठीक है, एक लाइटनिंग लोड के लिए, एक पावर लोड के लिए। इंसेंटिव्स प्रोवाइड करते हैं कंज्यूमर्स को एक कम रेट पे, ठीक है। आपने देखा होगा कंज्यूमर अगर ज्यादा एनर्जी यूज करेगा तो उसको रेट उसके रिड्यूस कर दिए जाएंगे, ठीक है। और this improves the load factor and reduces the cost of generation. और डिसएडवांटेज क्या है? अगर कंज्यूमर कंज्यूम ही नहीं कर रहा है एनर्जी किसी भी पर्टिकुलर मंथ में, the supplier does not charge any money even though the connection provided to the consumer has its own cost. मतलब कंज्यूमर को, ठीक है, सब, आ, अगर कंज्यूमर कंज्यूम नहीं कर रहा है एनर्जी किसी भी मंथ में, तो सप्लायर कोई भी चार्ज आपसे कंज्यूमर यानी कंज्यूमर से नहीं लेगा, चाहे वो कनेक्शन आपके कंज्यूमर ने अपनी कॉस्ट पे क्यों ना लगाया हो, ठीक है।
कहने का मतलब यह है कि कनेक्शन तो आपके यहाँ लगा हुआ है, ठीक है, कनेक्शन आपके यहाँ लगा हुआ है, लेकिन आपने कोई एनर्जी कंज्यूम करी ही नहीं है, तो जो सप्लायर है यानी कि जो कंपनीज हैं आपसे कोई चार्ज नहीं लेंगी। चल भले ही आपके यहाँ कनेक्शन लगाओ, मतलब कनेक्शन लगा हुआ का मतलब ये होता है कि आपसे चार्ज लिया जाएगा, लेकिन इस केस में ये डिसएडवांटेज है। नेक्स्ट टॉपिक है two part tariff. Two part tariff का मतलब ये है कि इसके अंदर दो कंपोनेंट्स आएंगे, ठीक है, उसी हिसाब से आपका Tariff डिसाइड किया जाएगा। पहला तो होगा आपका फिक्स चार्ज और दूसरा होगा रनिंग चार्जेस, ठीक है। फिक्स चार्ज जो होगा वो आपका इस ए को डिफाइन कर रहा है, ठीक है, यानी कि मैक्सिमम डिमांड को डिफाइन कर रहा है, उसी हिसाब से आपका चार्ज बनेगा। और जो बी है total cost A plus B, और बी डिफाइन कर रहा है आपकी एनर्जी कंज्यूम्ड को। तो कई बार एक क्वेश्चन पूछा गया है कि ए किसको डिफाइन कर रहा है, ए इज डिफाइंड एज, ऐसे पूछा जाता है, A is denoted as and B is denoted as. तो ए डिफाइन कर रहा है charge per kilowatt of maximum demand और बी डिफाइन कर रहा है charge per kilowatt hour of energy consume. समझ गए? Fixed charges will depend upon maximum demand. आपने देखा फिक्स चार्जेस कौन से हैं आपके, ए हैं, और रनिंग चार्जेस कौन सा आपका, बी है, जो एनर्जी कंज्यूम पर डिपेंड कर रहा है, ठीक है। हो गए आपके तीन चार point. The test type of tariff is most applicable to industrial consumers who have appreciably maximum demand. तो देखा आपने, ये आपकी इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स के लिए यूज होता है जहां पर मैक्सिमम डिमांड की ज्यादा जरूरत होती है। एडवांटेज क्या है? If a consumer does not consume any energy in a particular month, the supplier will get the return equal to the fixed charges. जो एडवांटेज है वो आपका डिसएडवांटेज भी बन सकता है इस पॉइंट में। एडवांटेज ये है कि अगर कंज्यूमर, ठीक है, किसी भी मंथ में एनर्जी को कंज्यूम कर ही नहीं रहा है, ठीक है, केवल उससे क्या लिया जाएगा, फिक्स चार्जेस लिए जाएंगे, ठीक है। कोई आपका मतलब फिक्स चार्जेस का मतलब क्या है, टोटल कॉस्ट कहाँ कितनी बनेगी आपकी, ए वाली बनेगी, बी वाली नहीं बनेगी, क्योंकि आपने यूज तो करा ही नहीं है, यानी कि रनिंग चार्जेस तो है ही नहीं, ठीक है, तो बी आपका नहीं बनेगा। डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज क्या है कि जो आपका एडवांटेज था वो डिसएडवांटेज हो सकता है। आपने कोई एनर्जी यूज नहीं करी, इलेक्ट्रिसिटी आपने यूज करी नहीं, फिर भी आपको फिक्स चार्जेस रेगुलरली देना ही पड़ेगा, ठीक है। तो maximum demand of the consumer is not determined, ठीक है, तो उस हिसाब से आपका मैक्सिमम डिमांड, जो आपने कंज्यूमर का मैक्सिमम डिमांड है वो कंपनी वाले निकाल ही नहीं पाएंगे, ठीक है, क्योंकि आपने यूज ही नहीं करी electricity. Hence this is the error of assessment of maximum demand and hence conflict between the supplier and the consumer. समझ गए आप टू पार्ट Tariff, दो पार्ट्स हैं, टू कंपोनेंट, फिक्स्ड और रनिंग, ठीक है।
अगले उस पर चलते हैं। तो मैक्सिमम डिमांड Tariff पे हम आ गए हैं। मैक्सिमम डिमांड Tariff का आपने कहाँ देखा? आपने आपने पिछले ही टू पार्ट Tariff के अंदर देखा कि ए जो डिनोट कर रहा था, ए ए डिनोट कर रहा था आपके मैक्सिमम डिमांड को। तो मैक्सिमम डिमांड Tariff है वो टू पार्ट Tariff के ही सिमिलर है, लेकिन केवल एक ही चीज का डिफरेंस है कि इसके अंदर आपको मैक्सिमम डिमांड मीटर को इंस्टॉल करते हैं, ठीक है, और ए टाइप का Tariff यूज करते हैं बड़े कंज्यूमर्स को, बिग कंज्यूमर्स के लिए हम इसको इंस्टॉल करते हैं। अगला है पावर फैक्टर Tariff, बहुत इंपॉर्टेंट आपका Tariff है। तो आप जानते हैं कि कंज्यूमर्स का लोड पे आपका पावर फैक्टर डिपेंड करता है, ठीक है। और अगर ऑप्टिमल ऑपरेशन चाहिए, यानी कि अच्छा एक ऑपरेशन चाहिए, तो पावर फैक्टर हाई होना चाहिए, क्योंकि लो पावर फैक्टर क्या करता है, लॉसेस ज़्यादा करता है और सिस्टम को इम्बैलेंस करता है। तो जिसका पावर फैक्टर लो होता है उसको पैसे ज़्यादा देने होते हैं, और जिसको, जिसका पावर फैक्टर हाई होता है उसको कुछ डिस्काउंट या इंसेंटिव्स कंपनी प्रोवाइड करती है। अब इसके अंदर भी आपके तीन टाइप के Tariff होते हैं। पहला है आपका maximum demand tariff, KVA maximum demand tariff, ठीक है। एक क्या था आपका मैक्सिमम डिमांड Tariff और इधर है केवीए मैक्सिमम डिमांड Tariff. तो ये एक मॉडिफाइड फॉर्म है टू पार्ट Tariff का, क्वेश्चन बन गया आपका, ठीक है। In this case the fixed charges are made on the basis of maximum demand in KVA, not in kilowatt. तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसमें जो मैक्सिमम डिमांड है वो केवीए पे बेस्ड है, यानी कि करंट और वोल्टेज पे, नो, ना कि ना कि किलोवाट पे, ठीक है। पावर पे डिपेंड नहीं कर रहा है, जबकि वोल्टेज और करंट पे मैक्सिमम डिमांड आपका डिफाइंड कर रहा है। तो केवीए आप जानते हैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है पावर फैक्टर के, जैसे कि आपको फॉर्मूला पता होगा, kilowatt equals to KVA cos phi, ठीक है। अब आ, इधर लिखा हुआ है कि therefore a consumer having low power factor has to contribute more towards the fixed charges. तो कंज्यूमर जिसका लो पावर फैक्टर होगा उसको फिक्स्ड चार्जेस ज्यादा देने होंगे, ठीक है। This type of tariff has the advantage that it encourages the consumers to operate their appliances and machinery at the improved power factor. तो केवीए मैक्सिमम डिमांड Tariff जो है वो कंज्यूमर्स को इनकरेज करता है कि वो अपने अप्लायंसेस और जो मशीनरी पार्ट्स हैं उनको अच्छे पावर फैक्टर पर चलाएं, यानी कि हाई पावर फैक्टर पे चलाएं, ठीक है। दूसरा टाइप का Tariff है आपका स्लाइडिंग स्केल Tariff. इससे भी एक क्वेश्चन पूछा गया है जो कि पहला पॉइंट में लिखा हुआ है। This is also known as the average power factor tariff, याद कर लेना।
इस पावर फैक्टर में, इस स्लाइडिंग स्केल Tariff में आप एक एवरेज पावर फैक्टर को लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए पॉइंट एट लैगिंग कंपनी ने डिसाइड कर दिया, ठीक है, इसको हमने रेफरेंस ले लिया। अब, अब बात यह है कि अगर पावर फैक्टर इस पॉइंट एट लैगिंग से कम हो गया तो कंपनी आपसे एडिशनल चार्जेस लेगी, ठीक है, और अगर ज़्यादा हो गया तो आपको डिस्काउंट भी दिया जाएगा। कितनी अच्छी बात है, ठीक है। अगला आपका है किलोवाट और के वी ए आर Tariff, यानी कि एक्टिव और रिएक्टिव पावर Tariff. इसके अंदर क्या होता है कि both active and reactive power supplied are charges separately. अब consumer having low power factor, आप जानते हैं अगर कंज्यूमर का पावर फैक्टर लो है तो वो रिएक्टिव पावर ड्रॉ करेगा, ठीक है, तो उस हिसाब से उसको जो पे पे है यानी कि पैसा जो है उसको ज़्यादा पे करना पड़ेगा, ठीक है। ये लास्ट Tariff है आपका, मतलब three part tariff. Three part tariff के अंदर क्या होता है, टू पार्ट Tariff आपने देखा था, टू पार्ट Tariff में आपके एक फिक्स्ड फिक्स्ड चार्ज आ रहा था और क्या आ रहा था, <coughs> रनिंग चार्ज आ रहा था, ठीक है। इसमें तीन सेक्शन है, फिक्स्ड भी है, सेमी फिक्स्ड भी है और साथ ही साथ रनिंग है। A plus B plus C, ये आपके टोटल चार्जेस हो गए। ए डिनोट कर रहा है फिक्स्ड चार्जेस को, बी डिनोट कर रहा है charges per kilowatt of maximum demand, C denote कर रहा है charges per kilowatt hour of energy consume. अब आपने देखा था कि टू पार्ट Tariff के अंदर ए क्या था, जो इधर बी है, और बी क्या था, जो इधर सी है, ठीक है। तो इसमें एक fix charges, semi fix charges और रनिंग चार्जेस इंक्लूड हो गए, उसी को हम थ्री पार्ट Tariff कहेंगे। ये Tariff आपका यूज होता है generally applied to big consumers, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है SSC JE के एग्जाम्स में कि किसी इलेक्ट्रिकल सिस्टम में जब फिक्स रेट है per unit of energy consume it is called. अभी मैंने बताया पहले ही पॉइंट, पहला पेज, कि उसको हम बोलते हैं सिंपल रेट Tariff या फिर यूनिफॉर्म रेट Tariff. देखा पॉइंट आपने, अगर आप भूल गए हो तो सबसे पहले पेज पे जाना है आपको, इधर सिंपल Tariff के अंदर तो हमने देखा था सिंपल Tariff कौन सा था हमारा, यूनिफॉर्म Tariff, ठीक है। तो जो जो पॉइंट्स ऊपर हैं वही आपके पूछे गए हैं किसमें, ऑब्जेक्टिव्स में। Tariff क्या है, Tariff एक रेट है, Tariff एक आपका अमाउंट है जो आप पे करते हैं according to your energy consumed. तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, कि the rate at which electrical energy is supplied to the consumers, वही आपका क्या है, Tariff. अगला है फ्लैट रेट Tariff किस चार्ज पे, किस बेसिस पे चार्ज किया जाता है। फ्लैट रेट Tariff हमने देखा था कि जितनी भी यूनिट्स आप कंज्यूम कर रहे हैं उसी हिसाब से आपका फ्लैट रेट Tariff बनाया जाता है। डोमेस्टिक कंज्यूमर्स कौन सी चीज को यूज करते हैं, तो आपने देखा था ब्लॉक रेट Tariff, ठीक है।
कुछ इस प्रकार था। और अगला क्वेश्चन भी आप देखेंगे, मैंने एक पॉइंट को अच्छे से डिफाइन किया था वहां पे कि स्मॉल कमर्शियल कंज्यूमर्स और डोमेस्टिक कंज्यूमर्स के लिए ब्लॉक रेट Tariff का हम यूज करते हैं। यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ ब्लॉक रेट Tariff को कि ये रहा वो पॉइंट, ठीक है। अगला है कि block rate tariff where energy charges decreases with with the increase in energy consumption. तो क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि हमने एक पॉइंट पढ़ा था ब्लॉक रेट Tariff में कि इस यूनिट का कुछ फिक्स था, इस यूनिट का कुछ चार्ज अलग था और इस यूनिट का चार्ज कुछ अलग था। मतलब हमने 100 यूनिट यूज करी थी तो आपका एक चार्ज दे रहे थे, 100 यूनिट के ऊपर यूज करी थी तो आप रेट को रिड्यूस करके दे रहे थे, मतलब कम पैसे दे रहे थे और एडिशनल चार्जेस में और कम पैसे दे रहे थे। तो ब्लॉक रेट Tariff ये बताना चाह रहा है कि एक कंज्यूमर्स को इनकरेज करता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी को यूटिलाइज करें और ज़्यादा से ज़्यादा कंजप्शन करें एनर्जी का, ठीक है। टू पार्ट Tariff किस बेसिस पर चार्ज किया जाता है? तो टू पार्ट Tariff में हमने देखा था ए प्लस बी, ए क्या था किलोवाट को डिफाइन कर रहा था और बी कर रहा था किलोवाट हावर को, यानी कि यूनिट कंज्यूम्ड क्या था आपका ए, वो ए था आपका मैक्सिमम डिमांड को डिफाइन कर रहा था और बी आपका यूनिट कंज्यूम को क्या कर रहा था, शो कर रहा था। ओके, अगला है कि fix charges is dependent on what factor, ठीक है। तो फिक्स चार्जेस क्या था, ए था, हम ए को ही क्या बोल रहे थे फिक्स चार्जेस, और बी को क्या बोल रहे थे रनिंग चार्जेस। तो आंसर क्या होगा आपका, ए क्या होगा, maximum demand. What are the main disadvantages of the two part tariff? तो टू पार्ट Tariff का क्या डिसएडवांटेज है? तो टू पार्ट Tariff के अंदर हमने देखा था कि कोई कंज्यूमर है अगर एनर्जी को कंज्यूम ही नहीं कर रहा है फिर भी उसको फिक्स चार्ज देना पड़ेगा, ठीक है। ये क्या था, मेन डिसएडवांटेज था आपका टू पार्ट Tariff का। अगला क्वेश्चन है कि the most ideal tariff for the consumer is which type of tariff. तो सबसे जो आइडियल Tariff है वो आपका थ्री पार्ट Tariff है। क्यों? क्योंकि थ्री पार्ट Tariff के अंदर फिक्स चार्जेस भी आ रहे हैं, सेमी फिक्स चार्जेस भी आ रहे हैं और रनिंग चार्जेस भी आ रहे हैं, ठीक है। तो तीनों टाइप के चार्जेस इसके अंदर इंक्लूड हैं, ठीक है, इसीलिए ये सबसे आइडियल Tariff माना जाता है। अगला है what is the difference between the two part tariff and the maximum demand tariff. हमने देखा था टू पार्ट Tariff के पढ़ने के बाद मैक्सिमम डिमांड Tariff पढ़ा था, ठीक है, और मैक्सिमम डिमांड Tariff बिल्कुल सिमिलर था टू पार्ट Tariff के, केवल यह अंतर था कि हम जिन जो इंस्टॉल कर रहे थे वो एक अलग से मैक्सिमम डिमांड मीटर को इंस्टॉल कर रहे थे, ठीक है।
अगला है, और हाँ आपको ये ध्यान रखना है कि पावर फैक्टर Tariff के अंदर केवीए मैक्सिमम डिमांड Tariff है और मैक्सिमम डिमांड Tariff अलग है, ठीक है। अगला पॉइंट है which tariff is also known as average power factor tariff. तो एवरेज पावर फैक्टर Tariff हमने देखा था, स्लाइडिंग स्केल Tariff है, ठीक है। स्लाइडिंग स्केल Tariff कहाँ गया आपका, ये रहा। तो हमने देखा था एवरेज पावर फैक्टर Tariff कौन सा है, स्लाइडिंग स्केल Tariff. क्योंकि एवरेज पावर फैक्टर हम इसको क्यों बोल रहे थे, क्योंकि हमने एक रेफरेंस लिया था पॉइंटेड लैगिंग, ठीक है। ये एवरेज हो गया मेरा, अगर कंज्यूमर इसके बिलो जाएगा तो उसको एडिशनल चार्जेस देने होंगे और एबव जाएगा तो कुछ डिस्काउंट कंपनी उसको प्रोवाइड करेगी। तो इन पॉइंट्स को आप लिख लेना, नोटेड कर लेना। आ, कई पेपरों में आपसे एक या दो क्वेश्चन तो जरूर पूछ ही लेते हैं, SSC JE में तीन पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आप इन पॉइंट्स को लिख सकते हैं और याद भी कर सकते हैं।